जय शेरों वाली माता की जय हो, जय हो।
हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? आज है पहला नवरात्रा और नवरात्रि आरंभ हो चुके हैं। ये हमने कर दी है लक्ष्मी की स्थापना और सरिता ने किए हैं नवरात्रा शुरू।
कलश की स्थापना करके और देवी माँ की स्थापना कर दी जाती है
कलश की स्थापना कर दी है। अब की जा रही है लक्ष्मी की पूजा।
और अपनी मनोकामना सामने रख करके इसकी पूजा अर्चना शुरू कर दी जाती है।
ये पूजा का सामान नवरात्रों के नाम से मांग लोगे तो पूरी पैकिंग दुकान वाला अपने आप दे देता है।
नवरात्रि नौ दिन की फास्ट रखा जाता है और ये घर में सुख समृद्धि और शांति बनाए रखने के लिए नवरात्रि की जाते हैं। और ये दुर्गा माँ हमारी कुल देवी है।
अब करते हैं हम आज की जाएगी पहली लक्ष्मी की पूजा अर्चना।
तो चलिए अब इनकी पूजा अर्चना करके आरती करते हैं।
पहली लक्ष्मी का नाम है शैलपुत्री। शैलपुत्री। तो आज पूजा की जाएगी शैलपुत्री की।
इनकी स्थापना करने के बाद कलश की स्थापना करके नौ दिन तक उस कलश को टच नहीं किया जाता।
श्री दुर्गा पूजा विशेष जगजननी।
ये देखिए, यहाँ हमने लक्ष्मी माता और कलश की स्थापना कर दी है। स्थापना पर पहले चौकी लगाई जाती है देवी माँ की, या तो अपने मंदिर में कर सकते हो, अगर मंदिर छोटा है तो कहीं भी चौकी लगा सकते हो। अब जवारे उगाए जाते हैं घर की सुख शांति और समृद्धि के लिए जवारे लगाए जाते हैं, घर की उन्नति बनी रहे। ये यहाँ अब सरिता जवारे लगा रही है, जिसे पथवारी के नाम से भी जाना जाता है। नौ दिन तक इनका पानी दिया जाता है इसमें, और फिर लास्ट के नवरात्रि पर पीपल के नीचे इनकी स्थापना कर दी जाती है।
जो सुख शांति और समृद्धि का प्रतीक होते हैं। और जो लक्ष्मी की स्थापना की थी वो पूजा सामग्री सारी देवी माँ के दर्शन करने जाते हैं, वहाँ मंदिर में चढ़ा दिया जाता है। ये देखिए, यहाँ जवारे लगा दिए हैं। दो या तीन दिन के बाद ये बड़े हो जाएंगे। चलिए अब करते हैं सूर्य का अर्घ दे करके आरती ख़त्म की जाती है। अब सूर्य को अर्घ दिया जाएगा और उसके बाद पूजा समाप्त हो जाती है और अपना चाय पानी या फिर जो खाना खाना होता है आप फल वगैरह भी ले सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।